हेलो एवरीवन, तो हम लोग का सीरीज जैसे चल रहा था वैसे ही चलेगा। ये BLACK BOOK है, आप खरीदना चाहो तो खरीद सकते हो। लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है, वहाँ से आप इसे अभी आसानी से जाके ख़रीद ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। SSC के सारे एग्जामिनेशन को टारगेट करते हुए वोकेबलरी की ये सीरीज चल रही है, जिसमें सारे एग्जामिनेशन जितने भी SSC में लगभग होते हैं सभी के वन वर्ड ईडियम फ्रेजेस के रिवीजन वीडियो यहाँ पे बना के आपको प्रोवाइड करवाए जा रहे हैं, ताकि आने वाले किसी भी एग्जामिनेशन के लिए आपको कोई दिक्कत ना हो। वोकेबलरी में फास्ट रिवीजन आप यहाँ से कर सकते हो। क्लियर, गॉट it? तो ध्यान देते हैं सभी लोग बारी बारी से, बिना किसी बकवास के, टाइम पास नहीं करते हैं, स्टडी करते हैं। तो ये है OWS asked in selection post 2022 10th level idiom and phrases, इसके बात कर लेंगे। तो हमारे सामने पहला वर्ड है और पहला वर्ड ही आपका ऐसा है जो आपको याद नहीं होगा। रिमाइंडर ऑफ अ प्लेस, कोई भी चीज़ जो किसी जगह की याद दिलाता है उसे क्या कहते हैं? उसे हम लोग सोवेनियर कहते हैं। क्या कहते हैं? Souvenir. S O U V E N I E R, S O U V E N I E R. आपको पता है कि मैं जब भी VOCAB आपसे डिस्कस करता हूँ तो मैं तीन बार रिपीट करता हूँ। जो VOCAB हार्ड होता है या जो VOCAB आप भूल जाओगे कुछ समय बाद, मैं उसे तीन बार रिपीट करता हूँ ताकि आपको याद हो जाए। आप भी साथ-साथ मेरे साथ VOCAB को दो से तीन बार बोला कीजिएगा, इससे आपको याद बहुत दिन तक रहेगा। तो अगला VOCAB हमारे सामने क्या है, गौर से हम लोग इसे देख रहे हैं। अगला VOCAB है the inner soft part of a fruit is called. ये वर्ड कम से कम तीन बार रिपीट हो चुका है। Kernel, K E R N E L, kernel का मतलब होता है inner soft part of a fruit. किसी भी फल का इनर सॉफ्ट पार्ट को क्या कहते हैं हम लोग? कर्नेल के नाम से जानते हैं। K E R N E L, ध्यान रखेंगे इस बात का। ओके, नेक्स्ट है आपके सामने an official inspection of a company और इंडिविजुअल अकाउंट्स। कंपनी या इंडिविजुअल अकाउंट्स का ऑफिशियल इंस्पेक्शन करते हैं उसे क्या कहते हैं? उसे हम लोग ऑडिट कहते हैं। क्या कहते हैं? Audit. A U D I T, A U D I T, audit. Audit का मतलब होता है ऑफिशियल Official inspection, official inspection means audit, याद रहेगा। आगे बढ़ते हैं। अरेंजमेंट ऑफ फ्लावर्स, ठीक है, that is usually given as present. Arrangement of flowers that is usually given as present. Present के तौर पर दी जाने वाली फ्लावर्स को हम लोग क्या कहते हैं? बुकेट कहते हैं। B O U Q U E T, याद रखिएगा, सिंपल सी वर्ड है। आगे बढ़ते हैं। इसी तरह से अगला VOCAB आपके सामने दिख रहा है, सेफ टू ड्रिंक। ऐसी पानी या वस्तु जो पीने लायक हो उसे हम लोग पोर्टेबल कहते हैं। पोर्टेबल, पोर्टेबल का मतलब होता है पीने योग्य। Something that last only for short time, ये वर्ड काफ़ी टाइम बाद दिखाई दिया है SSC के किसी भी मॉक में, किसी भी सेट में। इसका मतलब होता है क्षणिक, इफेमरल। इफेमरल का मतलब होता है कोई भी चीज़ जो शॉर्ट टाइम तक हो उसे हम लोग इफेमरल कहते हैं। E P H E M E R A L, ephemeral, ephemeral, E P H E M E R A L, ephemeral. Ephemeral का मतलब होता है फॉर अ शॉर्ट टाइम। या आगे देखते हैं, the arrangement of event और dates in order to their occurrence. जैसे कालक्रम को आप सजाते हो ना कि कोई भी घटना कब घटित हुई, कैसे घटित हुई, तो वो डेट को, कालक्रम को सजाना ही क्या कहलाता है? वो डेट की घटनाओं को सजाना क्या कहलाता है? उसे हम लोग कहते हैं क्रोनोलॉजी। ये वर्ड भी कई बार रिपीट हो चुका है। C H R O N O L O G Y, chronology. Simple word है, आपको क्लियर हो रहा होगा। इसमें कोई डाउट होगा तो आप कमेंट में बता सकते हैं। उसके बाद अगर बोला जाता है आठवां number idiom, sorry O W S जो पूछा एग्जाम में वो क्या आया है, ध्यान से कवर करते हैं। आठवां नंबर आपके सामने पूछा गया था the man living in the same age, ठीक है, जैसे सुदामा और इधर कृष्णा, सुदामा और इधर कृष्णा। सुदामा अपने जगह में द्वारका में रहते थे, नहीं कृष्णा रहते थे द्वारका में और सुदामा अपने गांव में रहते थे, लेकिन दोनों लगभग लगभग सेम एज पर ही जी रहे थे ना, तो उसको हम लोग समकालीन बोलते हैं। और ये समकालीन जो है ना कई बार आ चुका है SSC के एनालिसिस में अब तक। कॉन्टेम्पोररीज बोलते हैं, C O N T E, कॉन्टेम। देखो ये स्पेलिंग आप ध्यान से बोलो, नहीं जानते हो पढ़ने के बाद स्पेलिंग गलत हो जाएगा और बाद में बहुत अफसोस होगा कि स्पेलिंग को ठीक से नहीं प्रोनाउंस किए थे। देखो तोड़ के पढ़ते हैं, सी ओ एन टी, कॉन कॉन पर con tempo, T E M P O, contempo, temporaries, R A R I E S, तो इसको हम बोलते हैं कॉन्टेम्पोरेरीज, कॉन्टेम्पोरेरीज। फिर से पढ़िए, contemporaries, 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 R A R I E S. Contemporaries का मतलब होता है कोई भी चीज़ जो कम समय तक है उसे हम लोग कॉन्टेम्पोरेरीज कहते हैं। C O N T E M P O R A R I E S, no doubt no problem. आगे बढ़ते हैं। अगला है मेक परफेक्टली क्लियर। कोई भी चीज़ जिसे हम लोग क्लियर करते हैं इलुसिडेट कहते हैं। इलुसिडेट वर्ड जो है काफ़ी लंबे टाइम बाद आपको दिखाई दिया होगा अगर आप कंटिन्यूअसली रिवीजन कर रहे हो तो। ऐसे जितनी भी अभी 2020-21 की ईडियम फ्रेज करवाई गई है, 20 की जो भी है या ओ डब्ल्यू एस, उसमें इलुसिडेट नहीं है, बट आप समझ लो इलुसिडेट का मतलब ही होता है कोई भी चीज़ को क्लियर करना। क्या होता है? क्लियर करना। Okay, herd of a cattle animal driven in a body is called drove. क्या कहलाता है उसे? ड्रोव कहते हैं। ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट आपके सामने है अगला वर्ड। अगला वर्ड क्या दिखाई दे रहा है आपको, देखिएगा। Delay in a doing something in a later और जो भी चीज़ है टाइम। कोई भी चीज़ को अगर हम डीले करते हैं, D E L E Y, D E L A Y, delay को हम लोग क्या बोलते हैं इंग्लिश में? पोस्टपोन करना। आपको पहले से याद है पोस्टपोन, उसी को हम लोग बोलते हैं प्रोक्रैस्टिनेशन। क्या बोलते हैं? प्रोक्रैस्टिनेशन। क्या बोलते हैं? प्रोक्रैस्टिनेशन। ध्यान रहेगा, प्रोक्रैस्टिनेशन। चलो आगे बढ़ते हैं अगला वर्ड की ओर। A large group of people, a large group of people, people का बहुत ही ज़्यादा ग्रुप, उसे क्या कहते हैं? हॉर्ड कहते हैं। H O R D E, horde. अच्छा, मॉब का मतलब क्या होता है आप जानते हो? एम ओ बी मॉब का मतलब अगर नहीं जानते हो तो सर्च करो, रिसर्च करो, बताओ अभी के अभी। देखना चाहते हैं आंसर आपके साइड से। उम्मीद करते हैं आप इसका आंसर दीजिएगा आगे आने वाले किसी भी वीडियो के नीचे या इसी वीडियो के नीचे आप इसका आंसर दीजिएगा। किस तरह के भीड़ को मॉब कहते हैं। ओके, फ्यूनरल प्रोसेशन, फ्यूनरल प्रोसेशन यानी कि जो किसी का अंतिम दाह संस्कार होता है ना, उसके एक विधि को हम लोग बोलते हैं cortege, C O R T E G E. ध्यान रखेंगे, कॉर्टेज कहते हैं। क्या बोलते हैं इसे? कॉर्टेज। चलें आगे इसी बात पर। इसी में आपका है a widespread occurrence of infectious disease crossing international boundaries. जब कोई बहुत ही बड़ी इन्फेक्शियस डिजीज़ देश के बाउंड्री को क्रॉस करती है, किसी दूसरे देश में जाती है, तो उस बीमारी को, उस अवस्था को, उस फैलाव को पैनडेमिक कहते हैं। एग्जाम में ये गलत होगा आपसे, और आप गलती क्या करोगे वो मैं बता रहा हूँ। पी ई एन का भी नहीं बोलना है, पेनडेमिक नहीं होता है, बच्चे इसी में गलती करते हैं। That is called pandemic. Pan, pan मतलब होता है पूरे एरिया में। देखो गलती नहीं होगा, जब कोई भी चीज़ पूरे एरिया में फैलता है ना ग्लोबली, उसको पैन कहते हैं। क्या कहते हैं? पैन। जैसे पैन इंडिया आप सुने होंगे, तो वही बता रहा हूँ मैं। पैनडेमिक होता है ना कि पेनडेमिक होता है। पेनडेमिक गलत वर्ड है, आप ध्यान रखेंगे इस बात का। उसके बाद अगर देखा जाए, a meal that is usually taken late in the morning that combines a late breakfast and early lunch, that is called brunch. फिर से समझिएगा, a meal that is usually taken late in the morning. जब हम मॉर्निंग में लेट से लंच करते हैं ना, आ, क्या बोलते हैं उसको, ब्रेकफास्ट करते हैं ना, तो उसी को हम लोग ब्रंच के नाम से जानते हैं। यानी सात बजे किए तो लंच, ये, ये ब्रेकफास्ट, उसके बाद दस बजे तक किए तो वो हो गया ब्रंच। आगे बढ़ते हैं आगे, एब्सेंस ऑफ गवर्नमेंट। किसी भी जगह पे गवर्नमेंट अगर अवेलेबल नहीं है तो उसे हम लोग कहते हैं एनार्की। क्या कहते हैं? Anarchy, A N A R C H Y, अराजकता की स्थिति कहते हैं। Twelfth level SSC selection post 2022 के सारे OWS को हम लोग देखेंगे। एक शिफ्ट में एग्ज़ाम हुई थी शायद, देखने में लग रहा है, बट कोई बात नहीं, कंप्लीट करना है। चलिए स्टार्ट करते हैं इसको। One who loves wisdom hence pursue it. वैसा व्यक्ति जो विजडम को लव्स करता है, प्यार करता है और उसके पीछे रहता है, उसे हम लोग क्या कहते हैं? Philosopher. Philosopher, P H I L O P, philosopher, S O P H E R, ध्यान रखेंगे। वन हु एक्स्ट्रा वेजेंटली रोमांटिक, ठीक है, उसे हम लोग क्यूजेटिक कहते हैं, ये आप याद रखिएगा।
Okay, the killing of whole race, जब हम बहुत सारे लोगों को मार देते हैं ना, पूरे पूरे मतलब एक, एक, अ, कम्युनिटी को ख़त्म कर देते हैं, पूरी एक कम्युनिटी को साफ कर देते हैं मार के, तो उसको नरसंहार कहते हैं हिंदी में। इंग्लिश में जेनोसाइड के नाम से वह जाना जाता है। किस नाम से जाना जाता है? जेनोसाइड के नाम से जाना जाता है। याद रखेंगे, जेनोसाइड सिंपल है, इजी है, मजबूत है। Highly unpleasant annoying objectionable sound, देखिए highly unpleasant annoying and objectionable, objectionable sound, जब बहुत ही ज़्यादा बेकार साउंड होता है ना, उसे हम लोग क्या कहते हैं? नेस्टी। क्या कहते हैं प्यार से? नेस्टी साउंड। ध्यान रखेंगे, जो VOCAB मैं स्क्रीनशॉट में डाल रहा हूँ वो VOCAB का एक छोटा सा लेक्चर फिर से आएगा। सौ लगभग सौ लगभग हो चुके हैं, सौ VOCAB का वो रहेगा वो अलग से वीडियो। कुछ नहीं पढ़ के जाना है, वो पढ़ के चले जाइए अगर पढ़ने के बाद रिवीजन करने का मन नहीं कर रहा है तो, क्योंकि वो, वो वर्ड्स होंगे जो आप भूल जाओगे। Highly unpleasant annoying objectionable sound जो होता है ना, वो होता है आपका नेस्टी। क्या होता है? नेस्टी। आगे बढ़ते हैं, पांच और हैं, कवर कर लेते हैं इसको भी। To outmost, to the utmost और द मोस्ट एब्सोल्यूट एक्सटेंट और डिग्री, उसे क्वाइट बोलते हैं। क्या बोलते हैं? क्वाइट बोलते हैं। कोई भी चीज़ जो आसानी से समझ में आ जाए, something that is easy to understand, उसे क्या कहते हैं? ल्यूसिड। ल्यूसिड का मतलब भी क्लियर होता है। Okay, the supervising person during an examination, ये पचास बार आ चुका है। ऐसा इंसान जो सुपरवाइज करता है एग्जामिनेशन को, उसे क्या कहते हैं? उसे कुछ नहीं कहते हैं, उसको, उसको कुछ कहना भी नहीं चाहिए, कहोगे तो कॉपी छीन लेगा। उसे प्यार से हम लोग इनविजिलेटर कहते हैं। I N V I G I L A T O R, invigilator. ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट VOCAB क्या है आपके सामने? एन अरेंजमेंट ऑफ पार्ट्स और elements in a particular form और figure. Configuration, C O N F I G U R A T I O N, configuration. A short story of real and interesting incidents really coming from the from its stated, advertised or rep-, reputed source, that is called anecdote. कहने का मतलब हमको लग रहा है ना, ये दो चीज़ को मिक्स कर दिया है, जेन्युइन ओके, कोई बात नहीं है, देख लेते हैं, दोनों समझाते हैं। एनेक्डोट का मतलब होता है पुरानी पुरानी जो कहानियाँ होती है ना, उसे पुरानी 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 कहानियों को बोलते हैं anecdote. A N E C anec, A N E C anec, A N E C D O T E, anec के स्पेलिंग में ही आप गलती करोगे, ए एन ई सी ही होता है, याद रखेंगे। जेन्युइन का स्पेलिंग होता है gen, G E N, gen, U I N E, genuine. Genuine मतलब होता है ओरिजिनल। इस तरीके से हमने SSC सिलेक्शन पोस्ट का टोटल OWS 2022 में आए हुए को कवर कर लिया है। अब हम लोग इसके आइटम फ्रेजेस को देखने वाले हैं। जो भी इंपॉर्टेंट आइटम फ्रेजेस आए थे इस एग्जामिनेशन में वो हम लोग कवर करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक आप बने रहे वीडियो में। और ये इनिशिएटिव कैसा लग रहा है आपको, रिवीजन हो रहा है कि नहीं हो रहा है, ज़रूर बताएं। वेट रहेगा आपके रिप्लाई का। बाय बाय, टेक केयर, ख्याल रखिएगा।